ताजा तरेन खबरों के लिए प्राइम न्यूस 24 को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन का बटन दबाएं नमस्कार मैं खुश्बू और आप देख रहे हैं प्राइम न्यूस 24 सचकी आवाज खबर यूपी के सहारनपूर से है जहां बदमासों ने पुलिस प्रसासन को खुली चुनोती देते हुए दिल्ली रोड सिप्स स्टेट बैंक आफ इंडिया की एटियम मसीन को उखाड कर ले गए बताया जा रहा है कि मसीन में 17 राग कैस से पुलिस मौके पर पहुँच गई है जांच पर तार जारी है और हमारे साथ जुड़ चुके है सहारनपूर से ब्यूरो इंतजार मलिक जी कल रात को एटियम उखाडने का जो मामला सामने आया था सरा आप बताईए जी मामला इस तरह से है यह कि इस तरह की कही वारदातों अंजान दे चुके हैं और पुलिस पर तार्षासन के अधी जो है संगान में मामला आया है एक बो वटना इस से पहले भी हो चुकी है लेकिन अधी तरह मुझ्मों का कोई पता नहीं दखात होई है लेकिन असवासन दिया है पुलिस पर तार्षासन में कि जल से जल इस गिरो को अरेस्ट किया जाएगा उके सर मैं जानना चाहूंगी कि जहां यह घटना घटी है वहां से पुलिस चुके सर कित्ती दूरी पे है लेकिन इसमें चला के साम कर रहे हैं जो बहुत ही माना जाना जाना यह माना जा रहा है इस गैंग ने अभी जो है कुछ अभी में सर्कावें में यह घटना की है और जल्दी इसका गुरह का परतापास होने वाला है तो क्या सर पुलिस को कोई सफलता हाथ लगी है या नहीं अभी नहीं अभी पुलिस को कोई सफलता हाथ आसिल नहीं हुए कोई सबूत तक भी नहीं मिल पा रहा है पुलिस को और इसकी चान भी नहीं में लगी जिए पुलिस सब्सक्राइब करें लेकिन सब्सक्राइब करें लेकिन सब्सक्राइब बताए जा रहे हैं तो यह ठीक है दन्यवाद इंतजार मलीग जी इस देखिए यह कल देर रात की बात है इस टेट बैंक परता है दिली रोड पर उसके बार एक एटिम लगा हुआ है यहां पर दस विजे गार्ड चला जाता है यहां का गार्ड जो है दो गार्ड है और रात में तस विजे चले जाते हैं यह बंद करके चले गए ऐसा फसीत हो रहा है कि लगबग रात त्री में तीन की जा रही है हमारा प्रहार से कि हम जल्दी जल्दी इन अपरादियों को पकड़े लगबग कितना कैस गया होगा है देगे इसका अभी आखलन किया जा रहा है मेरे साथ बैंक मेनेजर भी मौजूद है आप देख सकते हैं तीछे तो उनका कहना यह है कि इसका आखलन कर रह और दातों से संसनी फैली हुई है सहारनपूर से वीरो इंतजार मली की रिपोर्ट